प्यारे दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस YouTube चैनल में। तो देखो दोस्तों, आज हम करने वाले हैं Problem set 1 के क्वेश्चंस को। तो कौन-कौन से क्वेश्चंस हम इस वीडियो में देखने वाले हैं, तो यहाँ पर हम देखेंगे Q no 1 और Q no 2। और आप लोगों को बता दूँ कि प्रैक्टिस सेट के सारे क्वेश्चंस हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के प्रैक्टिस सेट के वीडियोस को देख सकते हो। तो चलो अभी स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा आपका Problem set 1 का फर्स्ट क्वेश्चन। हमें क्या करना है, यहाँ पे जो भी राइट आंसर है उसको सेलेक्ट करना है। तो पहला क्वेश्चन है कि अगर हमें इस वाले इक्वेशन का ग्राफ ड्रॉ करना है, राइट, और यहाँ पर देखो y का वैल्यू हमें निकालना है, अगर x का वैल्यू क्या हो जाए, 1 हो जाए, ठीक है। यानी कहने का मतलब क्या है, देखो इस इक्वेशन के लिए अगर x का वैल्यू 1 हो तो y कितना होगा, तो ये तो बहुत सिंपल है। क्या करेंगे हम, देखो बहुत आसानी से हम इसको सॉल्व कर लेंगे। X का वैल्यू 1 है ना, तो हम इस इक्वेशन में x का वैल्यू पुट करेंगे जिससे हमें y का वैल्यू मिल जाएगा। कैसे, तो भाई ऐसे देखो क्या है, फोर एक्स, x की जगह पे हमें 1 रखना है, फोर इंटू वन हो जाएगा, फिर जाके plus five y which is equal to nineteen. अब फोर वन ज़ा फोर, फोर को उधर भेज दो, तो जब ये उधर जाएगा तो ऐसे हो जाएगा nineteen minus four which is fifteen. अब ये फाइव को उधर लेकर के जाएँगे तो डिवाइड में हो जाएगा, कैंसिलेशन करोगे तो कितना आएगा 3। तो बताओ 3 कौन से ऑप्शन में है, तो देखो ऑप्शन बी, तो यहाँ पे ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझा कैसे किया, उसको लिख लेना। चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर दिया है कि for simultaneous equations in variables x and y, dx कितना दिया है 49, dy हमारा माइनस सिक्सटी थ्री दिया है और d है आपके पास 7, then what is the value of x। तो फिर हमें ये x निकालना है। तो देखो भाई हमारे पास d है, dx है, dy है, तो बाय क्रमर रूल हम लोग यहाँ पर जो x है वो निकाल सकते हैं ना। कैसे मिलेगा, देखो इसका भी सॉल्यूशन आपको करके बता देती हूँ। क्रमर भैया ने हमको क्या फॉर्मूला दिया है, इन्होंने बोला कि x निकालने का ये होता है फॉर्मूला dx अपॉन d। तो dx का वैल्यू देख लो 49 और d का वैल्यू कितना है 7। अब इसको काटो तो सेवन सेवन से क्या होता है प्यारे बच्चों 49, यानी कि इसका फाइनली आंसर कितना आएगा प्लस सेवन। तो देखो ये हो जाएगा आपका सही आंसर, माइनस सेवन नहीं होगा, याद रखना प्लस सेवन होगा, ठीक है। नेक्स्ट है find the value of this determinant. ये जो डिटर्मिनेंट यहाँ पर दिया गया है इसका वैल्यू निकालना है। तो वैल्यू निकालने मतलब कैसे निकालते हैं हम डिटर्मिनेंट का वैल्यू, तो क्रॉस में मल्टीप्लीकेशन करते हैं, यानी कि इस 5 का मल्टीप्लाई करेंगे हम माइनस फोर में, ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पे माइनस का साइन आएगा और 3 का मल्टीप्लाई करेंगे हम माइनस सेवन में, ऐसे थ्री इंटू माइनस सेवन, ठीक है। क्रॉस में मल्टीप्लाई करते थे फिर माइनस किया करते थे, याद करो मैंने आपको बताया था। अब क्या होगा, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, यहाँ पर माइनस ट्वेंटी आएगा, फिर ये देखो माइनस माइनस मिलकर के इधर प्लस आएगा और थ्री सेवन से कितना होता है प्यारे बच्चों 21। अब बताओ कितना आएगा, तो 21 माइनस ट्वेंटी करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा 1, है ना, 21 में से 20 गया तो 1 और प्लस की माइनस, तो देख लो दोनों में से बड़ा नंबर कौन सा है, तो बड़ा नंबर है आपका 21, है ना, बड़ा नंबर क्या है 21, जो कि प्लस में है, इसलिए इसका फाइनली आंसर भी प्लस में आएगा। तो प्लस वन आपको कहाँ पे दिखाई दे रहा है, देख लो जल्दी से, तो ये देखो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हमें क्या करना है, मान लीजिए ये दोनों साइमल्टेनियस इक्वेशंस को हमें सॉल्व करना है by determinant method, then find the value of D. तो अब इसके लिए हमें थोड़ा सा ना इसको सॉल्व करके देखना पड़ेगा। तो आओ मैं इसका सॉल्यूशन आपको करके बताती हूँ प्यारे बच्चों। अच्छा एक काम करूँ क्या, आओ इसका सॉल्यूशन ना मुझे यहाँ पे पूरा लिख करके आपको समझाना पड़ेगा, तो आप इसको नोट कर लेना, मैं आपको बता देती हूँ। देखो जैसे मेरे पास इक्वेशन है, पहला equation x plus y which is equal to three, दूसरा इक्वेशन क्या है दोस्तों, three x minus two y which is minus four. अच्छा रुको, ये जो इक्वेशन दिया गया है इसको हम अरेंज कर देते हैं। तो ये जो माइनस फोर यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है इसको हम कहेंगे तुम उस साइड जाओ, तो माइनस फोर उधर चला जाएगा तो किसमें हो जाएगा, प्लस फोर में हो जाएगा। समझ में आएगी नहीं, क्योंकि डिटर्मिनेंट मेथड से जब भी हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो पहली बात तो वो अरेंज करना, मतलब अरेंज होना चाहिए। कैसे, ऐसे A x plus B y which is equal to C, इस फॉर्म में। तो देखो मैंने दोनों को अरेंज कर दिया। अब हमें यहाँ पर क्या चाहिए, हमें यहाँ पर डी चाहिए, डिटर्मिनेंट डी चाहिए ना। तो डी निकालने के लिए हम क्या किया करते थे बोलो, यहाँ पर एक्स के कोएफिशिएंट आते हैं, यहाँ पे वाई के। तो एक्स का कोएफिशिएंट देख लो लाइन से, इधर क्या है वन, इधर क्या है थ्री, तो यहाँ पे हम लिख देंगे वन और थ्री। और वाई के कोएफिशिएंट्स क्या है, यहाँ पे कुछ नहीं यानी वन, तो वन और माइनस टू। अब इसको सॉल्व कर लो, हमें यही चाहिए था ना, फाइंड डी, डी निकालना है। तो चलो वन का मल्टीप्लाई माइनस टू में करेंगे ऐसे, वन इंटू माइनस टू, फिर माइनस का साइन और वन का मल्टीप्लाई हम थ्री में कर देंगे। तो यहाँ पे माइनस टू आएगा, है ना, माइनस टू इंटू वन और यहाँ पे थ्री, तो दोनों को जोड़ दीजिए माइनस फाइव आएगा। तो बोलो माइनस फाइव कहाँ पर है, देख लो कौन से ऑप्शन में है, तो वो है यहाँ पर। देखो कई बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि ये दोनों माइनस में है तो माइनस करो। अरे सुनो, जब दोनों नंबर माइनस में है तो माइनस माइनस प्लस कर देना, लेकिन साइन हमेशा बड़े नंबर का आता है, तो बड़ा number is three which is in minus, then यहाँ पर माइनस आएगा, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो ये लिखना है तो लिख लो, वरना मैं इसको मिटाने वाली हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से मुझे एक्सप्लेन करना पड़ेगा। चलिए तो अब ये यहाँ से गायब हो चुका है। अब मैं यहाँ पर बात करने वाली हूँ बच्चों इस क्वेश्चन नंबर फाइव की। तो देखो इसमें क्या लिखा हुआ है, देखो अब ये आपके लिए नया है क्योंकि ये हमने प्रैक्टिस सेट में कहीं पर भी नहीं देखा और ये आपके टेक्स्ट बुक में भी नहीं दिया है, है ना, कहीं पर देखा भी नहीं और आपके मतलब आपको नहीं दिया है, ये ना एनसीईआरटी में दिया है, जो हमारी एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक है ना उसमें दी गई है, लेकिन फिर भी आपसे क्वेश्चन पूछ लिया, सो डोंट वरी, आपको बताती हूँ। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है कि a x plus b y which is equal to c और m x plus n y which is equal to d. हमारे पास दो इक्वेशंस है और इन दोनों इक्वेशन में हमने क्या देखा कि ये जो ए एन है ना ये बी एम के इक्वल नहीं है, not equal to b m, then these simultaneous equations have. तो फिर ये जो साइमल्टेनियस इक्वेशंस है ना इनके बस एक सॉल्यूशन होंगे या फिर कोई सॉल्यूशन नहीं होगा, या फिर इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन होगा, या फिर ओनली टू सॉल्यूशंस होंगे। ठीक है, तो ओनली टू सॉल्यूशंस तो नहीं होने वाले क्योंकि यहाँ पर तीन ही कंडीशंस बनती हैं अकॉर्डिंग टू जो इन्फॉर्मेशन दी गई है हमारे मतलब टेक्स्ट बुक के अंदर, हमारे टेक्स्ट बुक में नहीं, एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक मैंने देखी, उसमें दिया गया था। तो तीन ही कंडीशन बनती है, एक तो ये, दूसरी ये, तीसरी ये, चौथी वाली तो बनती नहीं है। इसको आप सीधा सीधा पहले काट दो, ठीक है। चलिए हम एक काम करते हैं, पहले ना यहाँ पे साइमल्टेनियस इक्वेशंस को लिख लेते हैं, तो इन्हीं दोनों को हम ले लेते हैं। तो पहला इक्वेशन आपका देखिएगा a x plus b y which is equal to c, और दूसरा इक्वेशन क्या है प्यारे बच्चों, m x plus n y which is equal to d. अब ध्यान से सुनना, ये जो दोनों इक्वेशंस है ना वन और टू, अब इनकी मदद से हम यहाँ पे कुछ कंडीशंस बनाएँगे। तो देखो पहला कंडीशन क्या कहता है, जैसे मैं एक काम करूँगी यहाँ पर ना x के कोएफिशिएंट मतलब इसका रेशियो लिखूँगी, फिर ये जो y है ना इसके कोएफिशिएंट का यहाँ पे रेशियो लिखूँगी, और फिर ये जो कांस्टेंट टर्म है ना इनका मैं रेशियो लिखूँगी। देखो ऐसे यहाँ पर आएगा a upon m, क्योंकि इसमें x का कोएफिशिएंट a है, यहाँ पर m है, फिर उसके बाद इधर y का कोएफिशिएंट b है, इधर कितना है भाई n है, फिर यहाँ पर देखना c अकेला d भी अकेला, ऐसे करके, राइट। अब सुनो ध्यान से, हमें क्या करना है, ऐसे करके यहाँ पे रेशियो लिख लेना है। अब देखो यहाँ पे कंडीशंस कितनी बनेंगी। पहला कंडीशन क्या कहता है, जैसे मान लो a upon m equal नहीं है, किसके इक्वल नहीं है, b upon n के इक्वल नहीं है। देखो बाद में इसको चेक करना, अगर ये इक्वल आया ना तब आप आगे पे बढ़ना। अभी हमने देख लिया कि ये और ये आपस में इक्वल है ही नहीं, ठीक है। तो जब भी ऐसा कुछ कंडीशन बनता है ना तो हमारा ग्राफ कैसा बन करके आएगा, देखो मैं ग्राफ की बात कर रही हूँ, तो हमारा ग्राफ ना बच्चों कुछ ऐसा बनेगा, यानी कि जो दोनों लाइन्स के ये ग्राफ बनेंगे ना वो कहीं ना कहीं एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे, ठीक है। जैसे मान लो मैं इसका जरा सा कलर बदल देती हूँ, देखो जैसे मान लो ये पहला वाला लाइन, ये दूसरा वाला लाइन, तो ये एक जगह पे आकर के इंटरसेक्ट कर रहे हैं, एक ही पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, है ना। तो जब ऐसा कंडीशन बनेगा कि एक्स के कोएफिशिएंट का रेशियो और y के कोएफिशिएंट का रेशियो अगर ये दोनों आपस में इक्वल नहीं होंगे तो फिर ऐसी कंडीशन बनेगी, यानी कि हमें उन दोनों साइमल्टेनियस इक्वेशंस का जो सॉल्यूशन है ना वो कितना सॉल्यूशन मिलेगा, तो ओनली वन कॉमन सॉल्यूशन मिलेगा, ठीक है। हमें यहाँ पर बस एक ही सॉल्यूशन मिलेगा। कब एक सॉल्यूशन मिलेगा, जब ऐसा कंडीशन बनेगा तब, ठीक है। ये पहला कंडीशन हो गया। अब देखो भाई दूसरा कंडीशन क्या होगा, तो देखो दूसरे मैं आपको बताती हूँ। अगर मान लीजिए ऐसा हुआ कि a upon m equal है, किसके इक्वल है बच्चों, b upon N के। पहली बार में तो ये इक्वल नहीं आया था, लेकिन अब मान लीजिए कि ये इक्वल आ गए, तब आप आगे वाला चेक करोगे कि ये c upon D equal है कि नहीं, ठीक है। तो अब मान लीजिए ये दोनों तो आपस में इक्वल है, बट यहाँ पर ये जो c upon D है ना ये इनके इक्वल है ही नहीं, ठीक है। मान लो यहाँ पे वन बाई टू है, इधर भी वन बाई टू है, लेकिन यहाँ पे थ्री बाई टू ऐसे कुछ दे दिया, दूसरा ही कुछ रेशियो दे दिया, तो ये दोनों तो इक्वल है बट ये इक्वल नहीं है। तो जब ऐसा कुछ यहाँ पर केस हुआ ना तो क्या होगा, हमारा ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा। ध्यान से देखना, जैसे ये एक्स एक्सिस वाई एक्सिस होता है, तो देखो हमारे ग्राफ ना कैसे बनेगा, मतलब जो भी लाइंस हम बनाएँगे ना वो दोनों पैरेलल लाइंस बनेंगी। कैसे लाइंस बनेंगी बच्चों, पैरेलल, यानी कि ये लाइन ऐसे जाएगी तो दूसरी वाली भी ऐसे जाएगी, ये कहीं पर भी ना एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करने वाली, एकदम सीधे जाएँगे, एकदम लाइन में होकर के जाएँगे जब ऐसी कंडीशन बनेगी तब, ठीक है। तो जब ये लाइन से होकर के जा रही है तो बताइए यहाँ पे हमें सॉल्यूशन मिलेगा क्या, क्योंकि जब ये इंटरसेक्ट करती है तभी जाके सॉल्यूशन मिलता है, बट ये तो कहीं पे इंटरसेक्ट करेंगे ही नहीं, यानी कि हमें यहाँ पे नो सॉल्यूशन मिलेगा, कोई भी सॉल्यूशन इन दोनों का हमें नहीं मिलने वाला।
तो ये हमारा दूसरा कंडीशन है। अब उसके बाद तीसरा क्या बन सकता है भाई? तो देखो अगर मान लीजिए कि ये तीनों ही अब आपस में इक्वल है, पहली बार में तो ये दोनों इक्वल नहीं थे, अब पहली बार, दूसरी बार में ये दोनों इक्वल थे बट ये नहीं इक्वल था। अब मान लीजिए कि सारे के सारे इक्वल है, यानी कि ए अपॉन एम इक्वल है किसके, बी अपॉन एन के, and this is equal to C upon D, यानी कि तीनों के तीनों आपस में इक्वल है। तो फिर यहाँ पर कंडीशन कैसी बनेगी? तो यहाँ पर हमारा ग्राफ ना बच्चों कुछ ऐसा बनेगा, यानी यहाँ पर जानते हैं क्या होगा, देखिए ग्राफ हमारा ऐसे बनेगा, जैसे मान लीजिए ये वाली लाइन है ना, ये वाली पहली लाइन है, तो दूसरी वाली लाइन जो है ना वो इसी के ऊपर चढ़ के जाएगी, यानी इसी के इसी के ऊपर से होकर के जाएगा ऐसे। दोनों लाइन जो है ना वो एक एक के ऊपर एक आएँगे, ठीक है। तो देखो ये हर जगह मिल रहे हैं, इस पॉइंट पे भी मिल रहे हैं, इस पॉइंट पे भी, हर पॉइंट पे मिल रहे हैं, यानी इनके ना इनफाइनाइट सॉल्यूशन हो जाएँगे, है ना। ये आगे आप बढ़ाते जाओगे दोनों बढ़ते जाएँगे और यहाँ पे हमें सॉल्यूशन मिलते जाएँगे। तो अब इस कंडीशन में क्या होगा कि यहाँ पे ना हमें इनफाइनाइट सॉल्यूशन मिलने वाले हैं। कितने सॉल्यूशन मिलेंगे बच्चों? इनफाइनाइट सॉल्यूशन मिलेंगे हमें इस साइमल्टेनियस इक्वेशंस के, ठीक है। तो देखो आपको फिर से एक्सप्लेन करती हूँ, सुनिए। आपके पास दो साइमल्टेनियस मतलब दो इक्वेशंस दिए गए हैं। अब उनमें उनमें से अगर ऐसा कुछ केस बनता है तो आपको बस एक सॉल्यूशन मिलेगा, अगर ऐसा केस बनता है तो आपको एक भी सॉल्यूशन नहीं मिलेगा, और अगर ऐसा कुछ कंडीशन बना तो आपको इनफाइनाइट सॉल्यूशंस मिलेंगे, ठीक है। अब आप देखते हैं कि यहाँ पर कौन सा केस बन रहा है। तो यहाँ पर देखिए लिखा है, क्या लिखा है कि A N not equal to B M. अब एक काम करो, आ, क्या काम करोगे, देखो यहाँ पे लिखना ए एम को इधर बुला लो, एम इधर आने के बाद ऐसे करके डिवाइड में हो जाएगा, ये एन को बोलो तो उधर जा, जब ये एन उधर जाएगा तो ये डिवाइड में हो जाएगा, और यहाँ पे बीच में था नॉट इक्वल टू, तो यहाँ पे नॉट इक्वल टू ही रहेगा। तो यहाँ पर क्या है कि A M is not equal to A upon M is not equal to B upon N. तो ये कौन, मतलब ये आपको कहाँ पे दिखाई दे रहा है, जल्दी से बताओ। तो ये देखो ये फर्स्ट में ये दिख रहा है कि A upon A upon M equal नहीं है बी अपॉन एन के। देखो हमने इससे इसी मतलब इसको कहाँ से डिराइव किया, यहीं से, दोनों का मतलब सेम है। अगर वापस से आप करना चाहो, इस फॉर्म में लाना चाहो तो आ सकता है, एन को इधर भेजो, एम को उधर भेजो, ऐसे करके हो सकता है ना। तो ये किससे मैच मैच कर रहा है, इससे। तो जब भी ऐसा कुछ केस बनता है तो बस एक ही सॉल्यूशन होता है, है ना, ओनली वन कॉमन सॉल्यूशन। तो बताइए कौन सा ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा दोस्तों, तो आपका ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, only one common solution is there of this simultaneous equation, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर फाइनली हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। तो ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन थी आपकी आप लोगों के लिए, तो इसको भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलो आगे चलते हैं और क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं। इसमें हमें क्या करना है, मान लीजिए कि हमें ना इसका ग्राफ ड्रॉ करना है इस इक्वेशन का, तो इसके लिए आपको ये टेबल कंप्लीट करना है। ये तो कितना आसान है, हमें तो आता है। देखो भाई हमारा इक्वेशन क्या है कि टू एक्स, इधर मैं लिखती हूँ, देखो two x minus six y which is equal to three. अब इसमें से ना हमें x का वैल्यू कितना दिया है, put x which is equal to minus five. चलो माइनस फाइव हम पुट करके देखते हैं कि हमें y का वैल्यू कितना मिलता है। तो टू इंटू एक्स की जगह पे माइनस फाइव रखेंगे, Minus six y which is equal to three two five से कितना होता है टेन माइनस टेन आ गया माइनस सिक्स वाई बराबर थ्री टेन को उधर भेज दो तो टेन जब उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा तो टेन प्लस थ्री है ना? थ्री प्लस टेन हो जाएगा। उसके बाद उसके बाद ये सिक्स को भी उधर लेकर के चले जाना तो दस तीन तेरह और छः भी उधर जाएगा तो ऐसे करके माइनस में हो जाएगा। यानी कि y का वैल्यू हमें क्या मिला? तो माइनस थर्टीन अपॉन सिक्स। तो देखिएगा, यहाँ पर आप लिख देना कि माइनस थर्टीन अपॉन सिक्स यहाँ पे y का वैल्यू हमें मिला है। तो x और y यहाँ पे आप लिख दो, x कितना है माइनस फाइव और y कितना है भाई minus thirteen upon six. Clear? चलो अब उसके बाद यहाँ पर आप देख लीजिएगा जो y का वैल्यू है ना, अब हम क्या करने वाले हैं, put y which is equal to zero, मतलब y का वैल्यू जीरो दिया है ना, तो जब हम इस इक्वेशन में y का वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो हमें x का वैल्यू मिल जाएगा। तो चलिए इक्वेशन क्या है देखिए, two x minus two x minus six y, y की जगह पे हमें जीरो रखना है which is equal to three, तो टू एक्स और सिक्स जीरो ज़ा जीरो है ना, यहाँ पे जीरो आ जाएगा which is equal to three, इन दोनों को जोड़ेंगे तो यहाँ पे टू एक्स थ्री और एक्स को इधर रखो, टू को उधर भेज दो, उधर जाने के बाद ये डिवाइड में हो जाएगा, यानी कि ये थ्री बाई टू आएगा। तो जब एक्स का वैल्यू थ्री बाई टू है तो वाई का वैल्यू आता है जीरो, तो यहाँ पे आप लिख देना, क्या लिखोगे ब्रैकेट में कि three by two comma zero, ठीक है। तो ये है बच्चों आप लोगों का आंसर, आप देख सकते हो। यहाँ पर हमने ये क्वेश्चन नंबर वन भी कंप्लीट कर लिया और क्वेश्चन नंबर टू भी कंप्लीट कर लिया। अब उसके बाद आता है थर्ड क्वेश्चन, तो थर्ड क्वेश्चन में हमें सारे क्वेश्चंस को ग्राफिकल मेथड से सॉल्व करना है, तो इसको हम देखेंगे हमारे अगले वीडियो में, ठीक है। तो चलिए बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय एवरीवन।